उप जिला निर्वाचन अधिकारी एवम अपर जिला कलेक्टर जेप्रकाश ने बताया कि 28 सितंबर को पीपराली पंचाय समीती में चुनाव होंगे जिसके लिए जिला प्रशाशन द्वारा चुनाव करवाने के लिए पीपराली पंचाय समीती के मददान दलो की रवानगी एक दिन पहले यानि 37 सितंबर को 11 बजे एसके स्कूल ग्राउंट से की जाई 28 सितंबर को 35 साथ बजे साथ पाच बजे तक मददान होगा 29 सितंबर को उपसरपंच का चिनाव होगा उन्होंने बताए कि मददान दलो की रवानगी के टैंट, बैरिकेड, इस्टॉल एत्यादी इस प्रकार से लगाई जाएगी जिससे की कोरोना संक्रमन की गाइडलाइन में शूशल डिस्टैंसिंग की पालना हो सके उन्होंने बताय कि दूत्य चरण में 3 अक्टूबर को दातारामगर पंचय समीती के चुनाव होगे कोरोना गाइडलाइन की पालना करते हुए सही समय बान्योक्त ड्यूटी स्थल पर पोश्चे तथा अनावश्यक रुप से अनुपस्थित नहीं रहे अगर कोई परिशानी हो तो शक्षम इस्तर से अनुमती ले तथा कार्मिक अपने इस्तर पर किसी भी प्रकार की को बिलापरवाही नहीं बढ़ते इतना देलोंसे को और के स्कूल के ग्राउंड में होगी जिसके लिए वारी सारी तइयारियां चबर यहां पे हम क्योंकि अंतिम प्रशिक्ष्ण देंगे तो पंडाल वग़रा की तइयारियां चल रही है इसी तरह से हम बैरिकेटिंग वगेरा करके और संग्रहन और वित्रण दोनों व्यवस्थाओं के लिए काउंटर भी तग्यार कर रहे हैं सारी व्यवस्थाएं पूरा ये प्रियास किया जा रहा है कि सारी व्यवस्थाएं इस तरह से हो कि जिसमें यथा संभाव सोशल डिस्टेंसिंग के कंप्लाइंस भी हो और अमारी सारी व्यवस्थाएं भी बहुत अच्छी तरीके से जैसे पहले चुनाओं में संग्रहन और वित्रण करते आए हैं उसी तरह से होती रहें तो सबसे पहले पीपराली 25 समीति का 27 तारीकों डिस्टेंच किया जाएगा 28 तारीकों मद्दान दिवस है और 29 तारीकों उपसरपंच के चुनाओं के पाद में कलेक्शन है तो सारी तैयारी हमारी निर्वाचन आयोग के निर्देशा अनुसार चल रही है अभी दातारामगड 25 समीति के नॉमिनेशन का काम कल पूरा हो गया है और उसके बाद अब उनके लिए हम मतपत्रों की तैयारी कर रहे है और कल परसों से दातारामड के लिए EVM प्रिपरेश को ट्रेनिंग दी जा रही है और उसके बाद आज उनको डिस्पेज किया जाएगा जो धोध पंचाई समीति के नाम निर्देशन का कारे करने के लिए आज शाम तक अपने अपने गंतवे इस्तल पर पहुंच जाएंगे तो सभी तैयारियां अच्छे से की जा रही है कल ड पूरा प्रियास करेंगे सभी मद्दान कर्मी जिनकी डूटी लगी है उन सबसे आगरे हैं कि वो अच्छे से सही टाइम पर रिपोर्ट करें और रिपोर्ट करने के बाद अपना अंतिम प्रशिक्षन लेके और अपने पूरे दल के साथ सारी सामगरी को लेके जिसमें थेरने की व्यवस्ताएं भी अमारी लगातार फिल्ड की टीमें देख रही है और सारे इंतजाम जो है वो एज पर नॉम्स किये जा रहे हैं तो लिसी दूप से हम पर्थम चरण के लिए बिलकुल तयार हैं ताकि हम अमारे मद्दान दिलों को बहुत अच्छे से डिस्पे कि दोड़ाखे हैं युझाओटर फिल्ड दिलों को राजे का प्राण दिलों प्राण वे जते हैं अच्छेशाद से प्राण